Hello friends, welcome to my YouTube channel KP classes. आज हम 2021 की सीज़न के लिए हम कुछ Test Series प्रोवाइड करवा रहे हैं। जैसा कि पिछले ईयर भी 2020 में जो Test Series स्टार्ट की थी, इसी साल भी उसी तरह की Test Series स्टार्ट करेंगे और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और दो टेस्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और जो पुराने वाले टेस्ट है उनकी भी जो playlist है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। और जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। और जैसा कि ग्रुप के अंदर मेंशन किया था मैंने कि आज से कंटिन्यू इवनिंग 9 पीएम को टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ठीक है। और कौन सा टॉपिक है वो भी आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, ठीक है। यूट्यूब थंबनेल के ऊपर आपको उस टॉपिक का नाम भी आपको मिल जाएगा कि ओडी का है कि या पीडी का है या लीनियर का है या कॉम्प्लेक्स का है या फिर रियल का है, ठीक है, या क्या सीओवी का है कि कौन सा टेस्ट है। तो प्लीज़ जितना ज़्यादा उसके वीडियोस को शेयर कीजिए। और ये भी कहा था कि ईच टेस्ट में कम से कम पाँच क्वेश्चंस तो आपको अवेलेबल होंगे ही होंगे, ठीक है। और लेवल इजी भी रहेगा और मीडियम भी रहेगा, ठीक है। तो प्लीज़ थोड़ा चैनल को सपोर्ट करते रहिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर कीजिए, ठीक है। तो अब हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं और हमारा टेस्ट नंबर कौन सा है, थर्ड टेस्ट है, ठीक है। किसके लिए, 2021 के सीजन के लिए। अब नेट का exam अभी तक कंफर्म नहीं है क्योंकि अभी तक फॉर्म भी स्टार्ट नहीं हुए, ठीक है। तो दीपावली के आसपास होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो उससे पहले कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। तो चलते हैं हम टेस्ट के ऊपर। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, द सॉल्यूशन क्या गिवन है, the solution of the ODE, क्या गिवन है हमें, the solution of the ODE ordinary differential equation dy by dx equal to y and y of zero equal to zero, ये हमें कंडीशन गिवन है। और इसका सॉल्यूशन हमें पूछा है कि कैसा होगा, बाउंडेड होगा या पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा या फिर ज़ीरो होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप देखिए ध्यान से और ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को कि dy by dx equal to y, y of zero equal to zero, bounded solution, positive solution, negative solution या फिर ज़ीरो सॉल्यूशन, ठीक है। फटाफट से ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को और फिर हम बढ़ते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक बार वापस से क्वेश्चन को रीड आउट कर लेता हूँ। Good evening all of you. जो भी हमारे वीडियो के साथ लाइव है प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप्स में और इन्फॉर्म कर दीजिए कि टेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं और पर डे आपको मैं टेस्ट प्रोवाइड करवाऊंगा। और फिलहाल लॉकडाउन है तो कहते हैं ना कि पढ़ाई करना और पढ़ाई करते रहना दोनों में क्या है, बहुत ही डिफरेंस है। क्योंकि हम पढ़ाई करते हैं और फिर उसको हम कंटिन्यूटी अगर उसमें बना के रखते हैं तो वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि एक दिन पढ़ाई कर ली, दो दिन का गैप ले लिया, लेकिन पढ़ाई को कंटिन्यूटी रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इसी को देखते हुए लॉकडाउन में मैंने सोचा कि टेस्ट स्टार्ट किया जाए ताकि आप लोगों की हैबिट बनी रहे, ठीक है। तो नाइन पी एम को पर डे आप आ जाइए यूट्यूब पर, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, टेस्ट की लिंक, या फिर आप यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हैं ईजिली नाइन पी एम को, ठीक है। और पर डे होगा, ठीक है। तो आप जितना ज़्यादा उसके वीडियो को शेयर कीजिए और पर डे यूट्यूब पे लाइव क्लास ले सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। पिछले साल भी free of cost test series provide कर रहे थे, इस बार भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो देखिए क्या दे रखा है, d y by d x equal to y and y of zero equal to zero. तो इसका सॉल्यूशन हम देखते हैं, बाउंडेड होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा या फिर जीरो होगा। देखिए इसका सॉल्यूशन, देखिए d y by d x equal to y, इसमें हमने क्या किया, सेपरेट वेरिएबल को क्या कर दिया, separate, d y upon y and d x. तो डी वाई अपॉन वाई का, अ, इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, log y and d x का एक्स एंड आर्बिट्री कांस्टेंट क्या ऐड कर दिया, लॉग सी, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई किया तो क्या मिल गया हमें, वाई इक्वल टू ई की पावर एक्स इंटू सी, ठीक है। और हम एक इनिशियल कंडीशन को यूज़ कर रहे हैं, एक्स इक्वल टू जीरो पर वाई इक्वल टू जीरो, तो जीरो इक्वल टू क्या मिल गया, ई की पावर जीरो इंटू सी, तो zero equal to one into c, तो one can not be equal to zero, तो जीरो क्या होगा, सी, तो सी हमें क्या मिल गया यहाँ पे, जीरो। तो जैसे सी यहाँ पुट करेंगे जीरो तो हमें क्या मिल गया, जीरो सॉल्यूशन, यानी कि ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन फर्स्ट। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेकंड के ऊपर। देखिए क्वेश्चन क्या रीड कर ले, the equation of the curve passing through, the equation of the curve passing through the point x equal to pi by two and y equal to one and having, अब यहाँ पे एक चीज़ मिसिंग है, यहाँ पे लिख लीजिए आप स्लोप, क्या है, स्लोप, स्लोप यानी d y by d x, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, स्लोप गिवन है and having slope sine x upon x square minus two y upon x at each point x y with x not equal to zero, क्योंकि ये जीरो पे देखिए डिफाइन नहीं, इसलिए x not equal to zero given है, ठीक है। तो इसका हमें सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से सही होगा। क्या गिवन है हमें, पॉइंट गिवन है, पासिंग कहाँ से हो रहा है curve, pi by two comma one से, एंड स्लोप गिवन है sine x upon x square minus two y upon x, clear है। अब देखिए ऑप्शन फर्स्ट है x square minus y minus sine x equal to pi by pi square upon four minus one. Second option है बहुत आर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, यहाँ पॉजिटिव है और यहाँ पे भी नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव है। थर्ड ऑप्शन में यहाँ पे क्या आ गया नेगेटिव, यहाँ पे साइन की जगह क्या आ गया कॉस और equal to pi square by four negative का, और ऑप्शन फोर क्या है नन ऑफ दिस, ठीक है। तो ये है हमारा सेकंड क्वेश्चन, एक बार वापस देख लीजिए आप।
जो कर्व है वो कहाँ से पास आउट हो रहा है, pi by two comma one से, और इसका जो स्लोप दे रखा है यहाँ पे थोड़ा ये नोट कर लीजिए, स्लोप हैविंग स्लोप, स्लोप का मीन्स क्या होता है, D Y by D x, ठीक है, sine x upon x square minus two y upon x, ठीक है, ये स्लोप हमें दे रखा है, ठीक है, और हमें चेक करना है कि कौन सा ऑप्शन इसमें से करेक्ट है। ट्राई कीजिए फटाफट से, और फिर हम वरना इसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं हम कि इसमें से कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट है। Good evening all of you, और प्लीज़ जो भी ऑनलाइन है टेस्ट के साथ प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए इसका आप ऑप्शन देख सकते हैं, first second third and four. Four में क्या है, नन ऑफ दिस है। ट्राई कीजिए फटाफट से क्वेश्चन को, और जिसको भी अगर पता नहीं है टेस्ट स्टार्ट हो चुके हैं, प्लीज़ अपने फ्रेंड्स सर्कल में इन्फॉर्म कर दीजिए कि टेस्ट स्टार्ट हो गए। देखिए इससे क्या होगा कि लॉकडाउन में बहुत सारों की जो पढ़ने की हैबिट है वो छूट गई है, ठीक है। क्या एक तरह से लॉकडाउन में घर बैठे बैठे मन नहीं लगता है, तो जो पढ़ने की आदत है वो शायद डिक्रीज़ हो गई है। तो इसी को देखते हुए मैंने Test Series को स्टार्ट किया है ताकि आपका एक बार फिर से इंटरेस्ट हो सके। तो देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पास पॉइंट किया pi by two comma one, और ये स्लोप क्या दे रखा है, sine x upon x square minus two y upon x, ठीक है। तो इसको सॉल्यूशन देखते हैं हम। देखिए ये देखिए d y by d x equal to given है यही। अब देखिए इस टू वाई अपॉन एक्स को हमने क्या लाया इस तरफ, ठीक है, और sine x upon x square को एज इट इज. अब ये देखिए कैसे बन गई, linear differential equation बन गई, d y by d x plus p into y equal to q. P और क्यू क्या है, आइदर कॉन्स्टेंट और फंक्शन ऑफ एक्स, क्लियर है, ठीक है। तो आप देखिए जब इस टाइप की इक्वेशन होती है तो हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर की हेल्प से। तो ये देखिए इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या है, ई की पावर पी डी एक्स, पी की वैल्यू क्या है टू अपॉन एक्स, क्या होता है पी इंटू वाई तो होता है, तो वाई को नेगलेक्ट करें तो पी की वैल्यू क्या है टू अपॉन एक्स, तो ई की power two log x equal to हो गया एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, वाई इंटू आई एफ क्या होता है, y into I F equal to I F into q x into d x. तो आप देखिए ये हो गया y into I F, I F की वैल्यू कितनी है x square, integration I F into q x, ये क्यू एक्स की वैल्यू है। अब एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, पीछे क्या बच गया साइन एक्स, साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है minus cos x plus c. अब देखिए हमें एक कंडीशन गिवन है जहाँ से कर्व पास आउट हो रहा है pi by two comma one से, तो एक्स की वैल्यू पाई बाई टू है, वाई की वैल्यू कितनी है वन, तो वो वैल्यू हम यहाँ पे क्या करेंगे पुट करेंगे। अब देखिए one into pi square upon four का मतलब पाई बाई टू का होल स्क्वायर क्या हो गया pi square upon four, pi by two cos क्या होता है zero plus c as it is, तो सी की वैल्यू आ गई Pi square upon four. Clear है? अब देखिए ये pi square upon four value हम क्या रखेंगे, जो इसका सॉल्यूशन हमें मिला था कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हम रखेंगे पाई स्क्वायर अपॉन फोर और हम ऑप्शन से मैच करेंगे। देखिए y x square as it is minus cos x as it is, ये सी की वैल्यू क्या आ गई पाई स्क्वायर अपॉन फोर। इस कॉस एक्स को नेगेटिव टर्म को इस तरफ ले आएंगे तो क्या हो जाएगा प्लस, तो ये आ गया प्लस का, ठीक है, equal to pi square upon four. तो अब देखिए कॉस एक्स वाले ऑप्शन कौन कौन से हैं, जिसमें देखिए तीनों टर्म क्या आ रही है, पॉजिटिव आ रही है, फर्स्ट टर्म पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, इक्वल टू में ये भी क्या आ रही है पॉजिटिव। तो हम देखते हैं कॉस एक्स वाला ऑप्शन कौन कौन सा मैच कर रहा है। ये देखिए एक सेकेंड, ये ऑप्शन चेक करते हैं। ये देखिए ये साइन आ गया, ये रॉन्ग हो गया, यहाँ पे भी साइन, ये भी रॉन्ग, यहाँ पे कॉस है लेकिन यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे नेगेटिव है, लेकिन यहाँ पे आंसर में यहाँ पॉजिटिव आ रहा है और यहाँ पे भी पॉजिटिव आ रहा है, तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जिसका सॉल्यूशन नहीं मिला है तो वो यहाँ से सॉल्यूशन देख सकते हैं, ठीक है। एक बार वापस देख सकते हैं आप, हमने कुछ नहीं किया, नॉर्मल से differential equation सॉल्व की है, किसकी, इसकी, और फिर जो कंडीशन यूज़ की है ताकि हमें क्या मिल सके, सी की वैल्यू मिल सके, ठीक है। सी की वैल्यू क्या है वो हमें मिल सके, और हमने आंसर मैच किया तो हमारा ऑप्शन डी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को। द differential equation, थोड़ा इस पिक को नीचे ले लेता हूँ। अब देखिए the differential equation three a square x square plus b y cos x d x, मैं बोल रहा हूँ वो ध्यान से सुन लीजिएगा एक बार, ठीक है। Three a square x square plus b y cos x d x plus two sine x minus four a x cube d y equal to zero is exact for any value value of a but b equal to two, any value of a but b not equal to two, any value of b but a equal to two, any value of a and b. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। क्या कहा गया है कि ये दो इक्वेशन दे रखी है m d x plus n d y की फॉर्म में, जहाँ पे एम की वैल्यू क्या है three a square x square plus b y cos x और एन की वैल्यू क्या गिवन है two sine x minus four a x cube d y, ठीक है। ये एग्जैक्ट है, एग्जैक्ट का मैं सॉल्यूशन आपको बता दूंगा एग्जैक्ट का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो अब ये बोल रहा है कि एग्जैक्ट किस कंडीशन पे होगा कि ए की वैल्यू आर्बिट्री हो but b equal to two होना चाहिए, ए आर्बिट्री है but b not equal to two होना चाहिए, बी आर्बिट्री हो but a equal to two होना चाहिए। और ऑप्शन फोर में क्या कहा गया है कि any value of a and b, ठीक है, ए और बी की कोई भी वैल्यू यानी कि आर्बिट्री लेंगे उस पर ये differential equation क्या हो जाएगी, एग्जैक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को, फिर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्राई कीजिए फटाफट से।
थर्ड क्वेश्चन है हमारा टेस्ट का आज का। इसी तरह की Test Series के लिए हमारे साथ बने रहिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करते रहिए, ठीक है। इसी तरह के टेस्ट पिछले साल की तरह मैं इस बार भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, ठीक है। और साथ साथ में मैं आपको शॉर्ट नोट्स, जो थ्योरी के नोट्स है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा। पिछली बार भी मैंने सात आठ video lecture theory short type notes के ऊपर मैंने आपको प्रोवाइड करवाए थे, और इस बार भी मैंने शायद एक video y double dash plus q x y equal to zero के ऊपर भी एक शॉर्ट टाइप नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं, ठीक है। तो वो भी आप देख सकते हैं ईजिली। तो इनको जितना ज़्यादा हो सके आप उनको कॉपी के अंदर नोट कीजिए। क्या होता है कि ये exam से पहले बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखिए एम गिवन है हमें ये, एन गिवन है हमें ये, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है, फोर ए एक्स क्यूब वगैरह इस टाइप का है, ठीक है। अब देखिए differential equation एग्जैक्ट होती है जब हम उसका क्या करते हैं, इस एम का, ये देखिए m d x plus N d y, इस टाइप की differential equation है, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, इस एम का partial derivative with respect to y करेंगे और इस एन का partial derivative with respect to x करेंगे और दोनों को क्या करेंगे इक्वल, तो वो क्या कहलाता है एग्जैक्ट differential equation. क्लियर है। अब देखिए इस एम का हम करेंगे वाई के रेस्पेक्ट डेरिवेटिव पार्शियल, इसमें वाई कंटेंट नहीं है तो जीरो हो गया, इसमें वाई का हो गया वन, पीछे क्या बचा बी कॉस एक्स, इसका करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, इसमें एक्स नहीं है तो ये जीरो हो गया, तो इसका हो गया टू कॉस एक्स। क्लियर, ठीक है। इन दोनों को क्या कर दिया इक्वल कर दिया, ये दोनों को इक्वल कर दिया। अब देखिए कॉस एक्स से कॉस एक्स कैंसिल आउट हो गया, बी हमें क्या मिला टू। तो जब हम एग्जैक्ट differential equation सॉल्व कर रहे थे del m upon del y equal to del N upon del x, उसमें ए कहीं भी नजर नहीं आया, इसका मतलब ए से हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसका मतलब जब बी इक्वल टू टू होगा तो ये differential equation कैसी हो जाएगी एग्जैक्ट, कैसी हो जाएगी एग्जैक्ट। बट हमें ए से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो हम इस कंडीशन में कह सकते हैं कि ए कैसा होना चाहिए आर्बिट्री होना चाहिए, ठीक है। तो ए आर्बिट्री और बी इक्वल टू टू, तो ऑप्शन अगर चेक करें ए आर्बिट्री और, और बी इक्वल टू टू, तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, यानी कि बी टू होना चाहिए और आर्बिट्री ए होना चाहिए, ठीक है। तो इसका क्या आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। देखिए ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Consider the equation d y by d t equal to one plus f square t y t, clear है, one plus f square t एक ब्रैकेट में क्लोज है और इनटू में क्या है वाई टी, और कंडीशन दे रखी है y of zero equal to one and t greater than equal to zero, where f is bounded continuous function on close interval zero and open interval infinity, then this equation admit a unique solution y t and जब limit t tending to infinity पे वाई, वाई टी होगा तो वो कैसा करेगा एग्जिस्ट करेगा और फाइनाइट करेगा। सेकंड में बोला गया है कि to L I solution, third में bounded solution for which limit t tending to t Y t does not exist. Four option में कहा गया है कि यूनिक सॉल्यूशन है और इन्फिनिटी पे क्या मिलेगा, इन्फिनिटी, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर मैंने एक थ्योरी भी आपको प्रोवाइड करवाई है, तो उस थ्योरी को आप थोड़ा नोट कर लीजिएगा। जैसे होता है ना कि किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक थ्योरम यूज़ हो रही है, कुछ स्टेटमेंट है, तो आप उसको ईजिली कॉपी के अंदर नोट कर लीजिए, ठीक है। बहुत ही हेल्पफुल होता है कि क्वेश्चन कभी-कभी हमें सॉल्व करने की ज़रूरत भी नहीं होती है। क्लियर है? तो देखिए क्वेश्चन को एक बार वापस से देख लीजिए। D Y by D T इस फॉर्म में दे रखा है, इनिशियल कंडीशन दे रखी है y of zero equal to one, और एफ कैसा है, बाउंड बाउंडेड कॉन्टीन्यूस फंक्शन है, ठीक है। तो हमें इसके सॉल्यूशन के बारे में चर्चा करनी है कि सॉल्यूशन कैसा होगा। इसमें यूनिक दे रखा है, इसमें L two L I solution दे रखा है, ठीक है, इसमें बाउंडेड दे रखा है और इसमें यूनिक है। बस पीछे एक साथ में फर्दर दे रखा है कि y t t tending infinity infinity, यहाँ डज नॉट एग्जिस्ट है, यहाँ पे एग्जिस्ट और फाइनाइट है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, फिर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। प्लीज़ जो भी हमारे साथ टेस्ट देख रहा है, हमारे साथ लाइव है, जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, प्लीज़ लिंक को थोड़ा शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स ऐड हो ऐड हो सके और इसी तरह के डेली टेस्ट मैं आप सभी के लिए प्रोवाइड करवाता रहूँगा। देखिए आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा तभी मैं टेस्ट अरेंज करवा पाऊँगा। देखिए आप जितना देखोगे उतना ज़्यादा मेरे को जोश बढ़ेगा कि मैं पाँच नहीं दस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन, जितना ज़्यादा हो सकेगा मैं आप सभी के लिए प्रोवाइड करवाऊँगा। तो वो डिपेंड करता है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग कितना हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं। तो देखिए आप लोग आप लोग खुद ही नहीं आओगे टेस्ट देने तो मेरे का मेरा भी थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। तो इसलिए जितना ज़्यादा हो सके ऐड हुई है, ठीक है। और मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पिछले साल की तरह इस बार भी आपको प्रोवाइड करवाता रहूँगा, ठीक है। और जैसे ही exam आ जाएंगे पास में तो मैं इन सभी टेस्ट की पीडीएफ, क्वेश्चन पीडीएफ आपको गूगल फॉर्म में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। इस बार ऑप्शन भी, इस बार आंसर भी आपको इस साथ में आंसर की भी आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। पिछली बार आंसर की मैं प्रोवाइड नहीं करवा पाया आपको, थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी बीच में, कोई बिजी शेड्यूल था इसलिए, ठीक है। तो चलते हैं हम इसके सॉल्यूशन तरफ बढ़ते हैं। देखिए सॉल्यूशन ऊपर चला गया, देखिए इसका सॉल्यूशन क्या है, ऑलमोस्ट हो गया होगा क्वेश्चन। देखिए ये हमें गिवन है d y by d t, ये initial condition t greater than equal to zero. अब देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था ऊपर के लेक्चर में कि एक थ्योरी भी होती है साथ में। देखिए फंडामेंटल थ्योरम, कौन सी थ्योरम है, फंडामेंटल थ्योरम, कि यदि if y is integrable function there exist exactly one और unique solution pass passing through zero comma one. Clear है? तो अब देखिए एफ कैसा फंक्शन है, इंटीग्रेबल है फंक्शन है, तो क्या इंप्लाइज करता है कि there exist exact one, one यानी कि यूनिक सॉल्यूशन, तो इसका मतलब यूनिक सॉल्यूशन इसके अंदर एग्जिस्ट करेगा और पॉइंट क्या आएंगे जीरो कॉमा वन, तो वैसा ही ऑप्शन में गिवन है। देखिए ये देखिए zero comma one, x equal to zero, y equal to one, और कैसा फंक्शन है, इंटीग्रेबल फंक्शन है। तो इसका मतलब इसके पास कैसा सॉल्यूशन आएगा, यूनिक आएगा, ये बात तो कंफर्म होगी। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। इसमें क्या कहा गया है कि टू एल आई सॉल्यूशन मतलब मोर देन वन सॉल्यूशन, यानी कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ठीक है, और टू सॉल्यूशन वगैरह ऐसा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि टू एल आई सॉल्यूशन मतलब इनफाइनाइट सॉल्यूशन, तो इसका मतलब यूनिक सॉल्यूशन आएगा इसमें तो, तो ये सेकंड ऑप्शन क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ये कैंसिल हो गया। अब देखिए यूनिक सॉल्यूशन है, फर्स्ट भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। अब इसमें देखिए, इसमें वाई टी एग्जिस्ट कर रहा है, टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे, इसमें बाउंडेड है, ठीक है, और इसमें क्या दे रखा है, इन्फिनिटी दे रखा है, तो ये हमें चेक करना है, ठीक है। तो वो देखिए कुछ हम एक फंक्शन कंसिडर करते हैं, ये देखिए हमने क्या किया, इजीली एफ ऑफ टी को जीरो पुट कर दिया, जो कैसा है, बाउंडेड है और कॉन्टीन्यूस फंक्शन है, क्लियर है। तो अब हमारे पास सॉल्व क्वेश्चन क्या बचा, d y upon d t equal to y, clear है, क्योंकि देखिए इसकी वैल्यू होगी जीरो, पीछे क्या बचा वन इंटू वाई टी, यानी कि सिंपल सा वाई, तो d y upon d t equal to क्या बच गया, y, d y upon d t equal to y. और वही फर्स्ट क्वेश्चन की तरह इसको सॉल्व किया, तो इसमें टी है, उसमें क्या था, एक्स है, तो log y equal to t plus log c arbitrary constant, solution क्या गया, वाई इक्वल टू ई की पावर टी इंटू सी, यूज़ करेंगे x equal to zero, y equal to one, तो देखिए हमें क्या मिलेगा, वाई इक्वल टू जीरो और एक्स इक्वल टू जीरो और वाई इक्वल टू वन, तो one equal to one into c, क्योंकि ई की पावर जीरो क्या होता है वन, तो सी क्या मिल गया वन, ठीक है। तो देखिए वाई इक्वल टू ई की पावर टी, ठीक है। अब देखिए जैसे ही टी टेन टू इन्फिनिटी रखेंगे यहाँ पे, तो ई की पावर इन्फिनिटी क्या होता है, इन्फिनिटी। अब ये ई की पावर टी पीरियोडिक बाउंडेड है नहीं, तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए एग्जिस्ट कर रहा है, रॉन्ग हो गया, सेकंड तो ऑलरेडी रॉन्ग हो चुका था, ठीक है, क्योंकि जैसे ई की पावर इन्फिनिटी करेंगे तो क्या मिल रहा है, इन्फिनिटी। तो देखिए फोर ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट। इसमें देखिए बाउंडेड सॉल्यूशन, क्योंकि ये ई की पावर टी बाउंडेड सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है, तो ऑप्शन इसका कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ई की पावर टी क्या है, बाउंडेड बाउंडेड फॉर सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। अब आज ये last question, sorry question number fifth पे इसको ट्राई कीजिए। पार्ट सी का प्रॉब्लम है, कौन सा प्रॉब्लम है, पार्ट सी की प्रॉब्लम है। The solution of d y by d x equal to y square, y of zero equal to one, clear है, does not exist for all, ये सॉल्यूशन का एग्जिस्ट नहीं करेगा, उसके बारे में हमें आंसर चेक करना है। तो x belongs to close interval zero to zero comma a and a greater than one, second ये x belongs to R, third X belongs to zero belongs to close interval one comma a and a greater than one, and four option है x belongs to minus infinity to one open interval, ठीक है। तो ये चार ऑप्शन है। सॉल्यूशन देख लीजिए, क्वेश्चन देख लीजिए क्या दे रखा है, d y by d x equal to y square, y of zero equal to one, और सॉल्यूशन कहाँ एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये इसके ऑप्शन है, चार ऑप्शन है। ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को फटाफट से कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा, कि x बिलोंग्स करेगा close interval zero comma a, a greater than one, और सेकंड में है x belongs to are कि कहाँ पे सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, और थर्ड में क्या है close interval one comma a, a greater than one, और फोर्थ में है open interval minus infinity to one, clear है। और पार्ट सी की प्रॉब्लम है, ध्यान रखना, four point seven five marks की, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि अप्लाइड या प्योर में से कभी कभी बहुत ही ईजी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, और इन्हीं क्वेश्चन में हम गलती करके आते हैं, ठीक है। आई थिंक हो गया होगा क्वेश्चन। तो चलते हैं हम इसके सॉल्यूशन की तरफ। देखिए क्या दे रखा है, d y by d x equal to y square, y square को सेपरेट कर दिया और d x as it is मतलब उस तरफ ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो वन अपॉन वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन अपॉन वाई, ये आ गया equal to x plus c. अब हमारे पास कंडीशन क्या है, एक्स इक्वल टू जीरो पे वाई इक्वल टू वन, तो यहाँ करेंगे तो y equal to one minus one, x equal to zero and plus c, तो सी क्या मिल गया हमें, माइनस वन, क्लियर है। तो देखिए जैसे ही x c equal to minus one यहाँ पुट करेंगे तो minus one upon y as it is equal to x as it is, c की वैल्यू क्या है माइनस वन। तो अब देखिए माइनस वाई इक्वल टू हो जाएगा one upon x minus one और वाई इक्वल टू हो जाएगा one upon one minus x, ठीक है। ये आ गया सॉल्यूशन हमारा, ठीक है, और x not equal to one. अब जब एक्स इक्वल टू वन हो गया तो ये सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो हमें ऐसा ऑप्शन चेक करना है जिसमें एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है वन, क्योंकि क्वेश्चन उल्टा है। क्वेश्चन में पूछा डज नॉट एग्जिस्ट, कि एक्स की कौन सी वैल्यू पे इसका सॉल्यूशन है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो फिलहाल तो solution x not equal to one पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, मतलब एक्स इक्वल टू वन पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, बट हमें ये चेक करना है कि इसका सॉल्यूशन किस पॉइंट पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो इसका मतलब वन पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो हमें वो ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं जिसमें एक्स इक्वल टू वन आ रहा है, ठीक है। तो देखिए एक्स इक्वल टू वन किस किसमें आ रहा है, देखिए ए ग्रेटर देन वन, अगर यहाँ पे ग्रेटर देन वन आ गया तो यार मतलब सपोज करो टू ले लिया तो देखिए वन इसके अंदर कंटेन कर रहा है, थ्री लोगे तो भी कंटेन कर रहा है, फोर लोगे तो भी कंटेन कर रहा है, फिफ्थ लोगे तो भी कंटेन कर रहा है। तो फर्स्ट हो गया correct. X belongs to R minus infinity to infinity open interval, ये भी हो गया करेक्ट। वन ए ग्रेटर देन वन यानी कि वन कॉमा टू ले लो, क्लोज इंटरवल है तो वन लाई कर रहा है तो ये भी करेक्ट हो गया। अब ये ओपन इंटरवल है और कहाँ से शुरू हो रहा है, वन से, और वन क्लोज नहीं है क्योंकि वन कंटेन नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये हो गया रॉन्ग क्योंकि वन इसके अंदर लाई नहीं कर रहा है, तो इसके आंसर फर्स्ट सेकंड और थर्ड हो जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड, क्योंकि इसमें x equal to one lie कर रहा है और इन्हीं पॉइंट की वजह से इसका सॉल्यूशन डज नॉट एग्जिस्ट। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है the general solution of the differential equation, solution find out करना है। D y by d x equal to, sorry, d y by d x plus tan y into tan x equal to cos x into sec y is, ये चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप देख सकते हैं। ठीक है, नॉर्मल सा क्वेश्चन है। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है कि हम थोड़ा हाई लेवल का पढ़ के चले जाते हैं और ये क्वेश्चन बेसिकली बीएससी लेवल का है। ठीक है, तो कभी-कभी ऐसे टॉपिक हम छोड़ के चले जाते हैं और इसी पे क्वेश्चन थ्री मार्क्स का पूछ लेते हैं। ठीक है, और नेट के अंदर एक मार्क्स भी बहुत मायने रखता है। ठीक है, जिनसे पूछो, जिनसे एक नंबर से अगर नेट निकल, नेट, नेट से रह गए हो या जेआरएफ से रह गए हो, उनको पूछो एक नंबर की कीमत। ठीक है, तो देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है, d y by d x plus tan y into tan x equal to cos x into sec y. ठीक है, सॉल्यूशन चेक करना है तो फटाफट से ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को, फिर बढ़ते हैं हम इसके सॉल्यूशन की तरफ। ठीक है, ठीक है, बढ़ लेते हैं सॉल्यूशन की तरफ, आप ट्राई करते रहना। देखिए सिंपल सा, देखिए d y by d x ये गिवन था। अब देखिए हम क्या करते हैं, इस y को सेपरेट करते हैं, तो सेक वाई का डिवाइड करते हैं, क्या करते हैं, सेक वाई का डिवाइड। तो यहाँ देखिए साइन वाई, यानी एक तरह से कह सकते हैं कॉस वाई से मल्टीप्लाई करवाते हैं, तो यहाँ cos y into sec y cut जाएगा, ये यहाँ क्या हो जाएगा कॉस वाई, तो sine upon cos into cos, cos से कॉस कट गया, यहाँ क्या आ गया साइन, ये आ गया। ठीक है, यहाँ कॉस से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आ गया कॉस। ठीक है, ये एक तरह से क्या होगी, बर्नौली इक्वेशन होगी। ठीक है, बर्नौली टाइप की इक्वेशन होगी। तो अब हम क्या करते हैं, इस साइन वाई को क्या मानते हैं, टी, ये साइन वाई को टी मान लिया, साइन का हो गया माइनस, सॉरी साइन का हो गया डिफ्रेंशिएशन कॉस वाई, और वाई का वापस हो गया d y by d x, t का हो गया d t upon d x. तो इस पूरे की जगह हम क्या करेंगे, d t upon d x करेंगे। साइन वाई की जगह टी आ गया, tan x as it is, cos x as it is. अभी हमने ऊपर थर्ड या फोर्थ क्वेश्चन में इसको सॉल्व किया था, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन किया था कि नहीं किया था, कि जिसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आता है, into p x into d x. ठीक है, तो देखिए ये रहा लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है ऑर्डर फर्स्ट की। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर देखिए ई की पावर क्यू, क्यू कितना है, सॉरी पी कितना है, टेन एक्स, ये टेन एक्स आ गया। तो टेन एक्स का क्या होता है, minus log of cos x या फिर लॉग ऑफ सेक एक्स, ठीक है। तो ई की power minus log of cos x या अदर अदर फार्मूला में क्या है तो लॉग ऑफ सेक एक्स, ठीक है। तो ई की पावर लॉग एक्स क्या होता है, एक्स होता है, एक्स की वैल्यू क्या है, सेक एक्स, ये आ गया सेक एक्स। और सॉल्यूशन क्या होता है, सॉल्यूशन होता है टी इंटू, क्योंकि फंक्शन चल रहा है एक्स की जगह नहीं टी में चल रहा है फिलहाल, तो T into I F integration I F into Q X, Q X कितना हमारे पास कॉस एक्स और डी एक्स प्लस सी। देखिए टी की वैल्यू क्या है हमारे पास सेक, सॉरी इंटीग्रेटिव फैक्टर की वैल्यू क्या है सेक एक्स, तो T into sec x integration sec x into Q कितना है कॉस एक्स, ये पूरा कट गया यानी वन हो गया, सेक इंटू एक दूसरे के क्या होते हैं रेसिप्रोकल होते हैं, डी एक्स प्लस सी। तो sec x into T equal to D x का हो गया एक्स प्लस सी और टी की वैल्यू रख दी हमने साइन वाई और कॉस एक्स के दोनों तरफ क्या करवा या सेक एक्स का डिवाइड करवा दिया, तो sine y equal to x plus c, sine y ऊपर जाएगा तो क्या आ गया कॉस एक्स, तो sine y equal to x plus c cos x. तो देखिए ऑप्शन मैच कर लीजिए, sine y equal to x plus c cos x, option B हमारा क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का टेस्ट। इसी तरह टेस्ट के लिए हमारे साथ बने रहिए और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर कीजिए, ठीक है। आप लोगों को अच्छा रेस्पॉन्स मिला तो मैं जैसा कि देखो ग्रुप में मैंने अनाउंस कर दिया है कि free of cost test series available है और पूर पर डे अब टेस्ट मैं आपके लिए प्रोवाइड करवाता रहूँगा। तो बस आप लोग थोड़ा सपोर्ट करिए, वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Good night, take care.